उत्रकान व्राजस से आए दिन सड़क हाथसों की खबर सामने आती रहती है इसी क्रम में अब एक और हाथसे की खबर रुद्रपोर से आई है जहां सड़क हाथसे में एक पाच साल के मासुम की जान चली गई मिली जानकारी के मताबिक बच्चा घर से बहार खेलने के लिए निकला था जिस बीचे एक तेज रफ़तार कार ने उसको टक कर मार दी जिससे बच्चा गंभी रूप से घायल हो गया जानकारी के मताबिक मृत्चा बच्चे के पिता मिथिलेश सिंग मृल रूप से जिला वेशाली बिहार के रहने वाले हैं और बिलासपुर में रहकर चड़ा पेपर मिल में काम करके परिवार का भरन पोशन करते हैं आपको बता दें कि मिथलेश सिंग का पाच वर्शिय बेटा रितिक कुमार सिंग अपने घर के बहार खेल रहा था इसी दौरान रूदरपूर से रामपूर को जा रही एक तेज रफ़तार कार ने रितिक को टक कर मार दी जिसमें रितिक गंबीर रूप से घायल हो गया आसपास के लोगों ने घायल अवस्ता में रितिक को रूदरपूर के आवास विकास स्तेत एक निजी अस्पताल में भरती कराया जहां उपचार के दौरान रितिक जिंदगी की जंग हार गया अस्थाने लोगों ने पुलस को घटना की सूशना दी और मौके पर पहुची पुलस ने बच्चे के बेजान शरीर को कबजे में लेकर पोस्ट मॉटम के लिए भेज दिया घटना के बाद कार चालक मौके से फरार हो गया फिलाल पुलस मामले की चानबीन करने में जुटी हुई है और कार चालक की तलाश की जा रही है